Chhattisgarh में जब से बीजेपी की सरकार सत्ता में आई है, चुनावों से पहले घोषणा पत्र में जो वादे किए थे, विष्णुदेव साय कैबिनेट अब उन वादों को पूरा करने में जुटी हुई है। पहली बैठक में 18 लाख गरीबों को आवास देने पर चर्चा हुई। उसके बाद किसानों को दो साल का बकाया बोनस देने पर मोहर लगी और अब सबकी नजरें बाकी वादों पर हैं, यानी कि जो मोदी की गारंटी थी वो पूरी कब तक होगी, हर कोई ये जानने को उत्सुक है। आपको बता दें, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की आज कैबिनेट बैठक होनी है। खबरों के मुताबिक rajiv gandhi nyay yojana के तहत चौथी किश्त किसानों को दिए जाने पर चर्चा हो सकती है। बीते दिनों जब डेप्यूटी सीएम अरुण साव से सवाल किया गया था कि ये योजना तो कांग्रेस के जरिए शुरू की गई थी, तो उस पर इनका जवाब था कि ये किसानों के हित का मामला है और बीजेपी किसानों को चौथी किश्त देगी। अब ये बात तो डेप्यूटी सीएम अरुण साव की तरफ से सामने आ गई थी कि बीजेपी की सरकार किसानों को चौथी किश्त देने में इच्छुक है, लेकिन वो चौथी किश्त कब तक मिलेगी, इस पर आज चर्चा हो सकती है। आपको बता दें, विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के सत्ता से बाहर होने के बाद में बीजेपी के मंत्री केदार कश्यप ने कांग्रेस पर बड़ा आरोप लगाया था। उन्होंने कहा था कि चौथी किश्त किसानों को कांग्रेस के जरिए मिलनी थी, लेकिन कांग्रेस ने उन्हें नहीं दी। उसके बाद इस बात की चर्चा होने लगी थी कि बीजेपी की सरकार किसानों को चौथी किश्त देगी या नहीं, लेकिन इस पर बयान आ गया। अब बस इंतजार इस बात का है कि किसानों को चौथी किश्त कब तक मिलेगी। इस वीडियो में फिलहाल अभी इतना ही है। ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, Share करें और Chhattisgarh से जुड़ी हर खबर जानने के लिए Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।